फाइनली दोस्तों इन्डेसरवर के लिए Holy event कंफरम हो चुका है तो दोस्तों इन्डेसरवर के ऊपर Holy event कब से स्टार्ट होगा Holy event के ऊपर कौन सा आप लोगोगो Free का mail bundle मिलेगा और कौन कोनसे Free के rewards मिलेंगे आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को ये बता हूँ और साती में आप लोगों को Holy A event का pre-access भी दिखाने वाला हूँ और भी कावी सरी updates इस वीडियो पे आप लोगों को पता चैनले माली है तो लास तक वीडियो पे बने रहें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और इन फिचर और ऐसे अपडिट जानने के लिए चैनलों को सब्सक्राइब करें नोडिफिकेशन बेल को ओल पर सेट करें चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो जैसे कि दोस्तों मैं आप लोगों से पिछले 10 दिनों से कहता हुआ आ रहा हूँ कि इंडे सर्वर के उपर आप लोगों को होली इवेंट देखने को मिलेगा और बांगलेश और सिंगपूर सर्वर के उपर आप लोगों को रमदान इवेंट देखने को मिलेगा तो finally इंडर सर्वर के उपर तो holy event confirm हो चुका है और holy event आप लोग के लिए देखने को मिलेगा 15 मार्स से और ये खतम हो जागा 28 मार्स तक इस बीच आप लोग को एक event देखने को मिलेगा जिसका नाम है holy hurl के नाम से पर इसका जो main event होगा वोगा आप लोग के लिए holy है event के नाम से जहाँ पर आप लोग को काफी सारे free के rewards मिलेंगे तो इस event के उपर basically आप लोग कुछ balance को collect करना है मतलब आप लोग को यहाँ पर कुछ points को collect करना है और उसके बाद आप लोग को reward को exchange करना है तो मैं आप लोग को इस पूरे वेब event का concept समझा दू तो दोस्तो जो अभी आप लोग को में ये PNGs दिखा रहा हूँ इन सभी PNGs की मज़से ही एक वेब event को design के जाएगा जिसका नाम है holy hurl ठीक है पर इसका जो main डाम है वो है holy है के नाम से ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो बेसिकली आप लोग को कुछ missions देखने को मिलेंगे जिस mission को complete करने के बंदे में आप लोग को मिलेंगे tokens इन tokens को आप लोग बोल सकते हैं chances दोस्तो इन chances की मज़से दोस्तो आप लोग को यहाँ पर balance को burst करना है मदब आप लोग को ford ना है जिससे आप लोग इन balance को ford ओके तो दोस्तो आप लोग को यहाँ मिलेंगे points और उन points की मज़से आप लोग को यहाँ पर rewards को करना है exchange और rewards काफी जादा कमाल के होने वाले हैं जिसके अंदर सबसे पहले आप लोग को देखने को मिलेगा एक loot box का skin जो कि आप लोग देख सुरते हैं काफी अच्छा काथी loot box का skin होने वाला है और मुझे लगता है कि यह आप लोग को कम से कम point में ही मिल जाएगा इसके बाद एक skyboard का skin भी आप लोग को इसी event के वह बिल्कुल free मिलेगा जिसका नाम है skyboard carnival के नाम से और यह भी काफी OP होने वाला है और साथी में आप लोग को एक mail का bundle भी बिल्कुल free मिलने वाला है दोस्तो फाइनली गरीना फ्रिपर ने हम लोग की सुननी मतलब काफी टाइम से गईना फिफर यहाँ पर फिमेल के bundle को free में दे रहा था पर अब गईना फिफर यहाँ पर एक mail के bundle को free में दे रहा है basically मुझे bundle बहुत साधा पसंदा है और गईना फिफर को holy event के ओपर free bundle देना ही था वैसे इस bundle का जो नाम है वो है edge rider के नाम से इसका चाहिए आप लोग bottom ले लिजे या फिर इसके source ले ले लिजे या फिर इसके hair ले ले लिजे मुझे सारे ही पसंदा है तो आप लोग मुझे comment करके बताना कि holy है event के ओपर आप लोग को free का mail bundle मिल रहा है या आप लोग को कैसा लगा और इस bundle को निकालने के लिए या फिर exchange करने के लिए मुझे लगता है कि आप लोग को यहाँ पर जादा से जादा token घटे करने पड़ेंगे तब ही जाके दोस्तों आप लोग इस bundle को exchange कर पाएंगे इस event का दोस्तों concept बहुत simple है ठीक है आप लोग को पहले यहाँ पर missions को complete करना है उसके बदले में आप लोग को chances मिलेंगे और उन chances से आप लोग को balloon को burst करना है जहाँ पर आप लोग को अलग-अलग color के अलग-अलग chances मिल जाएंगे मतलब आप लोग मान के चलिए कि red balloon के लिए आप लोग को दो chances मिलेंगे मतलब आप लोग दो chances में इसको burst कर पाएंगे और उसके बाद दोस्तों इसके अंदर से आप लोग को points मिलेंगे और उन points के बदले में आप लोग इन तीनो rewards को exchange कर पाएंगे इसका जो concept है मुझे पसंद आया ठीक है साथी में background वगएर आप लोग देख सकते हैं और साथी में इस event के ओपर जो music use होने वाला है वो भी आप लोग सुन सकते हैं यह भी मुझे पसंद आया ठीक है और साथी में होली है event के ओपर इतना है नहीं बलकि इससे भी जादा और आप लोग को free के rewards देखने को मिलेंगे जहाँ पर सबसे पहले आप लोग को holy है event 2024 से related एक bundle भी देखने को मिलेगा अब मुझे नहीं पता कि यह bundle आप लोग को free मिलेगा या फिर paid मिलने वाला है और साथी में एक emote आप लोग को मिलने वाला है और मुझे लगता है कि यह emote आप लोग को free मिलेगा बेसिकली दोस्तों अभी event आना और बाकी है क्योंकि दोस्तों अभी आप लोग को सिर्फ मैंने एक ही event के बारे बताया है जो कि holy hulk hub के नाम से ठीक है तो भाई अभी तो काफी सारे और events आप लोग को देखने को मिलेगे आने वाले time के अंदर ठीक है अब लोग को एक gold royal भी देखने को मिले सकता है special जो holy event से related होगा और अब काफी सारे players के दिमाग में ये question आ रहा होगा कि अगर Indian server के ऊपर रमदान event नहीं आ रहा तो क्या Ramadan event से related reward आएंगी या फिर नहीं आएंगे और तीनों events आप लोग को देखने को मिलेंगे Indian server के ऊपर अगर Ramadan event का कोई ring event आता है तो दोस्तों वो आप लोग को Indian server के ऊपर भी देखने को मिलेगा ठीक है बस दोस्तों उसका नाम change हो सकता है या फिर गई ना फिर कोई और चीज़ रख सकते है पर आप लोग को तीनों server के ऊपर same events देखने को मिल जाएंगे चाह वो ring event हो या फिर वो कोई luck royaltic है तो होप आज के इस वीडियो के अंदे मैंने आप लोग को holy event के ऊपर आने वाले सभी के सभी free rewards के बारे में बता दिया होप तुम लोग को वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और in future और ऐसे अपडेट जानना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके notification बेल कोना all पर सेट कर लेना और दोस्तो अगर तुम लोग के धिमाख में कोई अपडेट चलना है तो comment box बिल्गुल खालिये जाके अपने comment को लिखना ना भूलना क्योंकि next वीडियो के अंदर में आपकी comment को ज़रूर पिक करूआ और दोस्तो अगर तुम लोग जानना चाहते हो break dancer bundle return के बारे में तो left वाली वीडियो पे किलिक कर लो और अगर तुम लोग जानना चाहते हो थाला events की items को तुम लोग कैसे wish list में add कर सकते हो तो उसके लिए right वाली वीडियो पे किलिक करना दोनों ही वीडियो के अंदर तु I love you and take care and always keep smiling guys जय हिंग जय भार